आम दोर पर लोगों ने देखा होगा कि कोई फ्रेशर या कोई अडल्ट इंट्रिव्यू देने जाता है या फिर कभी न कभी आप भी इंट्रिव्यू देने गए होंगे लेकिन क्या आपने कभी देखा है कि एक साल का बच्चा इंट्रिव्यू देने गया अगर नहीं तो हा आली में ब्रिटेन में एक महिला अपने एक साल के बेटे के साथ जौब इंटर्व्यू के लिए पहुंची। मैगी नाम की ये महिला दो बच्चों की मा है। उन्होंने अपने जौब इंटर्व्यू के अनोखे अनुबव को शेयर किया। मैगी ने बताया कि उनका बेटा काफी छोटा है और उसकी देखबाल करने के लिए कोई भी घर पर मौजूद नहीं था। लेकिन उन्हें इंटर्व्यू के लिए भी समय पर पहुंचना था। इसलिए उन्होंने इस बारे में कमपनी से बात की। कमपनी ने उनकी प्रापलम को समझते हुए मैगी से कहा कि उनकी कमपनी Kids Friendly है और अगर वो चाती है तो ऑपने बेटे को इंटिव्यू के लिए साथ ला सकती है। इंट्रिव्यू के लिए जाने से पहले मैगी ने अपने बेटे को जॉब के लिहाज से ही फॉर्मल कपडों में तियार कर लिया मैगी ने अपने बेटे को विंटरू में लेकर पहुंची और खास बात ये है कि वो अपने बेटे का रिजियो में भी लेकर गई थे जिसमें उसकी खासियोतों के बारे में लिखाता जैसे की वो बॉल फेक सकता है, दूर से ही किसी डॉगी को देख लेता है, वो अपने डाइबर बदल सकता है और किसी भी साफ जगा को 30 सेकंड में गंदा कर सकता है